अगर आप android application बनाना सिखना चाते हैं अपने android phone से तो हमारे चैनल को subscribe करें और बगल वाले बेल वाले आकम को जरूद प्रेस करें ताकि जब मैं वीडियो अप्रोड करूँ आपको notification मिल जाए और आप वीडियो मिस्स ना करें तो हेलो गैस वालकम टू मैं चैनल गैस आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हो कि आप फाईलफिकर कंपोर्ण को कैसे यूज़ कर सकते हैं जहांग आपको बताऊंगा किए sketchware का filepicker component को आप इस यूज़ कर सकते हैं तो चलिए बिना टाम गवाइस वीडियो को शु सब्सक्राइब करें तो यहां पर देख सकते हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने पिछला टूटोरिल नहीं देखा तो अब सकते हैं मैंने बहुत सारे कंपोनेंट के बारे में अल्रेडी बता रखा हूं तो चलिए आज बात करेंगे कि क्यों यूज कि जाता और कैसे यूज कि जाता तो देख सकते हैं जो भी इनका ओफिचल वेबसाइट है उन पर आपको रिडारेक्ट हो जाएगा तो यहां पर रि रिडारेक्ट हो जाएगे यहां पर रिडारेक्ट हो जाएगे तो देख सकते हैं यहां पर यहां पर कुछ खास नहीं है इसमें फाइल पिकर कंपोनेंट में जो कि आपको एक कंपोनेंट मिल जाता है यहां पर तो यह इस कंपोनेंट को फाइल मैं आपको बता देने चाहत हैं तो यहां पर देख सकते हैं आप सिंपल भाता में इन्होंने एक्सपलेन कर रखा है है तो यह कершे गजामपल mirrorow और ंप में टया कुछ भी का देता हूं आप ख़ले सकते हैं जो भी आप यहा पर चाहें वो कर सकते हैं मतलब किस टाइब के आप फाइल को पी करना चाहते हैं तो यहां पर बगल में आपको दीख रहा होगा यहां पर इस पर क्लिक करेंगे यहां पर तो आपको उप्शन दीचाएगा आप चाहते हैं इमेज फाइल को पी करना या ओडियो फाइल को पी करना तो आप य तो यहां पर देखने को मिले गए जो कि यहां पर देख सकते हैं पाला फाइल पीक्ट ओंपाला जो है यह वाली तो क्या होगा और यहां पर दूसरा component है यहां पर on file picked cancel मतलब अगर आपका file pick हो गया है तो आप क्या करना चाहते हैं उसे cancel करना चाहते हैं तो क्या करवाना चाहते हैं वो करवा सकते हैं और एक है कि आपका file pick हो गया है तो आप क्या करवाना चाहते हैं तो हम यहां पर इस component को अभी use करें आपको दिखाने के लिए एक जापल के लिए तो सबसे पहले चलते हैं इवेंड वाले टेम में इसमें यहां पर तो यहां पर एक डिजाइनिंग कर लेते हैं तो यहां पर डिजाइनिंग करने के लिए यहां पर सिंपल सा एक बटन ले लेते हैं और इस बटन को मैं के लिए क जो कि में जो भी फाइल पिक करूँगा वो यहां पर सो हो मतलब इमेज भी पिक करूँगा तो यहां पर सो हो तो देख सकते हैं यहां पर यह दोनों ले लिया एक बटन ले लिया और उसके बाद एक इमेज ले लिया इमेज में मेरा जो भी पिक करेंगा फाइल मतलब जो भी इमेज़ पिक करेंगे वह यहां पर मेरा होगा तो बटन वान में यहां पर ब्लोक सेट करेंगे तो इवेंट में जाएंगे गाइस लोजिक सेट करेंगे यहां पर इवेंट में जाने बाद वियू में जाएंगे यहां पर देख सकते बटन वान पर जो मेरा क्लिक होगा तो में यहांपर पाइल पिक्स यहांपर यह वाली पिकछ फाइल का में इसे लिक कर देंहां… हो यहां पहले होघा है यहांपर इमेज कर्वा रहा हूं यहां पर चाहें तो यहां न यहां पर इसमेंसे बैस क्यों है और सकते हैं मैं पौईल यहां पीकर रहा हूँ ना कि यहाँ पर मैं text view या audio को भी पिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर image पिक कर रहा हूँ इसलिए आप image मैंने select किया था तो यहाँ पर यहाँ से भी जा सकते हैं आप यहाँ पर फायल पीक्ट में इसलिक करकर नीचे में तो यहाँ पर यतु Unidos मेय वी में तो उसके लिए आपको यहां पर लिस्ट व्यू में जाना होगा नीची में देख सकते हैं राइट सेर में दिख रहा होगा यह वाली इसको सेलेक करना होगा यहां पर एक लिस्ट व्यू अस्टिंग लिस्ट यहां पर इसमें सेलेक करना होगा अस्टिंग लिस्ट इस और फि свीडियो इस चेहां थे सकता है तो सिंप्ली क्या कें का रहें यहां पर यह आपक स्ट्राइब अब वाली यहां पर स्ट्राइब पात जब यहां पर यहां पर लिस्ट गो आपकर यहां पर स्ट्ल्वा करना है apa जो भी मेरा पीख हुआ फायल वह यहां पे मैं जियरो कर दिता हूँ देख सकते हैं मैं घुड़ा दिका दिता हूं कि जो भी रख हो फाइल यहां करके मैं आपको δिखा दीता हूं यहां करेंगे आपका कि आपका जो भी में पिक करेंगा वह आपका ImageView में आपका से रन होने बाद में इस्टॉल करके आपको दिखा देता हूं गया तो इस तरह से फाइल पिकर कमोनेंट को आप यूज कर सकते हैं बहुत ही असानी से तो मेरे वीडियो के जितना हो से कि उतना लाइक करें और सब्सक्राइब करना न भूलें अगर आपने नहीं किया है तो औ मांग रहा है तो यहां पर कर देते हैं उसके बाद यहां पर देशकते हैं कि बटन पर क्लिक करें यहां पर तो यहां पर मेरा आगया यहां पर फाइल में आप चाहें तो यहां से से लेकर सकते हैं जो भी आपका है यहां से फाइल वगेरा आप यहां पर लेप सेट में जा पिक करने के लिए तो आई होफ यह वीडियो आपके लिए यूज फर रहा होगा तो चली मिलते हैं नेक्स वीडियो में ने टुटिलिक के साथ तब तक के लिए बाबाई टाटा और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद